नमस्कार दोस्तों, welcome to study with neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हमारा बिग टॉपिक का ये फिफ्थ वीडियो है। बिग टॉपिक ये एक सीरीज़ है जिसमें हम करंट में चर्चा में रहे बड़े ऑर्गेनाइजेशन, बड़े जो वर्ल्ड अफेयर लेवल के जितने भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मुद्दे होते हैं उस पर आपके सामने पूरा एनालिसिस लेकर आते हैं। तो अभी हाल ही में संपन्न हुई है संयुक्त राष्ट्र महासभा, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। तो ये क्या है, क्यों है चर्चा में और क्या कौन सा इसका अधिवेशन है? छिहत्तरवा है 2021 में, कितने अधिवेशन हो चुके हैं, छिहत्तरवें अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की, पिचहत्तरवें अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी और क्या इम्पोर्टेंस है महासभा की या जनरल असेंबली की, महासभा कैसे कार्य करती है, इसके कितने अंग हैं, ये कब अस्तित्व में आई, क्यों इम्पोर्टेंट है, ये सभी क्वेश्चंस अगले 15 से 20 मिनट में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर फटाफट। ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये न्यूयॉर्क में स्थित है संयुक्त राष्ट्र महासभा की बिल्डिंग, और इसी बिल्डिंग में संयुक्त राष्ट्र महासभा की जनरल असेंबली आयोजित की जाती है जिसे हम UNGA कहते हैं। ये अमेरिका में स्थित है और यहीं पर संयुक्त राष्ट्र के जो छह अंग हैं वो कार्य करते हैं। What is the United National General Assembly, United Nation General Assembly, तो ये क्या होती है? अमेरिका के न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय स्थित है। यूएनओ का मुख्यालय कहाँ पर है? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का, तो ये न्यूयॉर्क में है और जो बिल्डिंग हमने पीछे देखी उसी बिल्डिंग में मुख्यालय स्थित है। प्रतिवर्ष इसका अधिवेशन न्यूयॉर्क में आयोजित किया जाता है। यह एक ऐसा वैश्विक मंच है जहां से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का एजेंडा निर्धारित किया जाता है। यहाँ पर सभी जो यूनाइटेड नेशन के द्वारा माने जाते हैं कि विश्व में एक सौ छियानवे देश हैं। ओके, अब आप लोगों ने कहीं कहीं 204 भी सुना होगा, लेकिन मान्यता प्राप्त जो कंट्रीज हैं वो पूरे विश्व में कितनी है? एक सौ छियानवे हैं, 196 है। तो इन 196 में से 193 जो कंट्री हैं वो यूनाइटेड नेशन यूएनओ की मेंबर हैं। तो ये सभी एक सौ तिरानवे देश यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में अपना अपना राजनीतिक एजेंडा, अपने देश की समस्याएं, अपने देश की प्रगति, अपने देश की जो भी कुछ नए इवेंट हुए हैं, जो नए आविष्कार हुए हैं, उनके बारे में यूनाइटेड नेशन को चुनते हैं। यहाँ पर सभी अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय, क्षेत्रीय या भविष्य की समस्याएं, मुद्दे जो भी कुछ होते हैं उनके बारे में विचार विमर्श किया जाता है या सभी देशों को अपने अपने विचार रखने के लिए एक मंच के रूप में काम करता है। संयुक्त राष्ट्र से जुड़े देशों के लिए यह एक लघु संसद कई बार कही जाती है, मिनी पार्लियामेंट, ये शब्द आपने बहुत बार सुना होगा। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली को लघु संसद या मिनी पार्लियामेंट कहा जाता है, क्योंकि जिस तरीके से किसी देश की संसद में वहाँ के सांसदों को, जिस तरीके से हम इंडिया का एग्जाम्पल लें तो लोकसभा और राज्यसभा में सभी सांसद को अपने अपने क्षेत्र की समस्याएं, सरकार से उनकी क्या उम्मीदें हैं, वो कौन सा प्रस्ताव रखना चाहते हैं, इसके बारे में वो बताते हैं। उसी तरीके से न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में भी सभी देश अपने अपने विचार प्रस्तुत कर सकते हैं और इसके लिए टाइम होता है। ऐसा नहीं है भाषण दे रहे हैं तो अनलिमिटेड चलेगा, पंद्रह मिनट का उन्हें टाइम दिया जाता है। ओके, तो ये है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंग होते हैं और इसी का एक इंपॉर्टेंट भाग होता है महासभा या जनरल असेंबली। ये छह इंपॉर्टेंट पार्ट्स यहाँ आप देख सकते हैं। तो कौन-कौन से होते हैं? महासभा हिंदी में कहा जाता है, इंग्लिश में बोलेंगे जनरल असेंबली। दूसरा होता है सिक्योरिटी काउंसिलिंग, तीसरा होता है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिलिंग, चौथी इसमें होती है ट्रस्टीशिप काउंसिलिंग और पांचवा होता है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस और सिक्स्थ नंबर पे इसका जो ऑर्गेनाइजेशन होता है या इसका प्रमुख अंग है उसे कहा जाता है सेक्रेटरिएट या सचिवालय। तो ये छह अंग मिलकर विश्व स्तर पर काम करते हैं और इनकी समय समय पर बैठकें भी आयोजित होती हैं। तो ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली थी। हाल ही में इसका 25 सितंबर को छिहत्तरवां अधिवेशन आयोजित किया गया। तो हम देखेंगे जनरली नवंबर और सितंबर में इसके ऑर्गेनाइजेशन के जो सम्मेलन होते हैं वो होते हैं। तो उसके पीछे भी क्या है, यूनाइटेड नेशन के रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं। कैसे होता है महासभा का अधिवेशन? महासभा एक ऐसा अंग है जहां सभी सदस्यों को समान प्रतिनिधित्व मिलता है। सभी सदस्यों को मतलब 193 जो कंट्रीज हैं इनको इक्वली ट्रीट किया जाता है। ऐसा नहीं है कि सिक्योरिटी काउंसिलिंग के जो सदस्य हैं उनको अलग से ट्रीट किया जाएगा या शक्तिशाली या संपन्न देश हैं उन्हें अलग राइट्स होंगे और जो गरीब देश है, विकासशील देश है उन्हें अलग ट्रीट किया जाएगा। यहाँ पर सभी को इक्वली ट्रीट किया जाता है। महासभा का अधिवेशन सितंबर के तीसरे मंगलवार को होता है। महासभा का अधिवेशन कब होता है? सितंबर के तीसरे मंगलवार से दिसंबर तक चलता है। सदस्य देशों द्वारा वैश्विक मुद्दों पर अपनी राय व्यक्त की जाती है। सभी देशों के जो शिखर के प्रमुख नेता होते हैं, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, जिन देशों में वो शिखर के होते हैं वो यहाँ आके अपनी राय व्यक्त करते हैं। अपनी राय रखने के लिए प्रत्येक देश को पंद्रह मिनट दिया जाता है। प्रतिनिधियों को अपने वक्तव्य को लिखित दस्तावेज के तौर पर भी देना होता है। जो भी कोई आप भाषण देने वाले हैं या अपने विचार व्यक्त करने वाले हैं उन्हें आप को लिखित रूप में प्रस्तुत करना होगा। जिसे हमारे देश से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए, उन्होंने वहां पर यूएन, यूएनओ में सुधार की बात कही, भारत की स्थायी सीट की बात कही, भारत के वैक्सीनेशन प्रोग्राम की बात की, भारत के डिजिटल होने की बात रखी, भारत के जो वैक्सीनेशन किया है अपने पब्लिक को और जिसमें रिकॉर्ड स्थापित किया उसकी बात की। भारत ने स्वयं वैक्सीन तैयार की, कोविड नाइन्टीन की किसी देश पर निर्भरता नहीं रखी उसकी बात की। यहाँ पर डीएनए आधारित पहली वैक्सीनेशन जो भारत ने बनाई है उसकी बात की। मतलब भारत ने अपने डेवलपमेंट की जो बात कही, अपने आविष्कारों की जो बात कही, या निवेशकों को अपने देश में आकर वैक्सीन उत्पादन करने के लिए आमंत्रित किया, और भारत में ने ये भी कहा कि यूएनओ में सुधार की जरूरत है। तो ये सभी पॉइंट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महासभा में व्यक्त किए हैं। तो ये सभी चीजें लिखित रूप में भी यूएनओ में प्रस्तुत की जाएगी, ओके, देना होता है। बहुमत के आधार पर विशेष अधिवेशन भी आयोजित होते हैं। कई बार क्या होता है, कोई भी देश ये प्रस्ताव रख सकता है कि कोई भी मुद्दा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महत्वपूर्ण है और उस पर विचार विमर्श अति आवश्यक है, तो विशेष अधिवेशन भी बहुमत के आधार पर लिया जाता है। बहुमत मतलब दो तिहाई बहुमत से कोई भी विशेष अधिवेशन महासभा का आयोजित किया जा सकता है। अभी हाल ही में महासभा की जब बैठक आयोजित हुई या जनरल असेंबली का जो सेशन प्रारंभ होने वाला था, उससे पहले यूनाइटेड नेशन के जो सॉरी यूनाइटेड किंग जो स्टेट है इसके जो राष्ट्रपति है जो बाइडन, इनका एक बयान आता है कि वो चाहते हैं, जो बाइडन के अनुसार, कि वो एक और शीत युद्ध नहीं चाहते बल्कि वो शांति चाहते हैं। साथ ही सैन्य शक्ति को अंतिम विकल्प बताया। देखिए ये अमेरिका पर जहाँ यहाँ जो बाइडन को आप देखेंगे तो वो पूरे विश्व में बोल रहे हैं कि हम शांति चाहते हैं, लेकिन अगर कोई शांति को भंग करना चाहेगा, कोई भी देश हो सकता है, वो चाइना हो सकता है, अफगानिस्तान हो सकता है, इन्हें टारगेट कर कर बोला गया, तालिबान हो सकता है, तो सैन्य शक्ति को वो अपना सकते हैं अंतिम विकल्प के रूप में। ये इनका स्टेटमेंट आया था। हाल ही में हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी पांच दिवसीय यूएन संयुक्त राष्ट्र की मीटिंग के साथ ही अमेरिका की यात्रा पर गए। यहाँ पर उन्होंने भारतीय मूल की पहली अमेरिकी महिला उपराष्ट्रपति के साथ मुलाकात की और इन्होंने भारत के साथ आतंकवाद के मुद्दे पर एकजुटता से लड़ने की बात कही है कमला हैरिस ने, और इन्होंने मोदी जी ने इन्हें इनवाइट भी किया है कि आप इंडिया आ सक आइए, ओके, इनवाइट किया है। कमला हैरिस ने कहा है कि वो आतंकवाद के मुद्दे पर भारत के साथ बराबरी से सहयोग प्रदान करेगा और यहाँ से उन्होंने पाकिस्तान को भी ये संदेश दिया कि पाकिस्तान को अपने आतंकवादी समूहों के साथ जो संबंध हैं उनको क्या करना चाहिए, बंद कर देना चाहिए और तालिबान की वकालत भी बंद करनी चाहिए। ये इन्होंने सीधे पाकिस्तान को ये बात कही है। इसके साथ ही 24 सितंबर 2021 को महत्वपूर्ण क्वाड समूह की बैठक संपन्न हुई। क्वाड पर मैं आपको हर दिन अपने किसी भी लेक्चर में क्वाड बहुत चर्चा में आ रहा है, मैं हर दिन बताती हूँ क्वाड पर, और ऑकस पर मैंने भी एक वीडियो बना चुकी हूँ, वो आप देख सकते हैं या मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोशिश करूँगी उसका लिंक डालने की, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा जिससे आपको क्वाड के बारे में और इन्फॉर्मेशन मिलेगी। 24 सितंबर 2021।
इक्कीस को क्वाड समूह का सम्मेलन पहली बार हुआ। देखिए भाई, पहली बार का मतलब ये है कि ये फिजिकली मिले हैं मंत्री, सभी जो क्वाड समूह के देश हैं उनके नेता। कौन कौन? भारत से प्रधानमंत्री मोदी, ऑस्ट्रेलिया से स्कॉट मॉरिसन और जापान से योशिहिदे सुगा और अमेरिका से गए थे कौन? जो बाइडन, मतलब अमेरिका के राष्ट्रपति। यहाँ पर ये पहली फिजिकल वार्ता इनकी हुई है। इससे पहले 2020 में भी हुई थी, मार्च 2020 में, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से वो ऑनलाइन आयोजित हुई थी पहली बैठक। ओके, और फिर ये हुई है पहली पर्सन, मतलब सामने बैठकर इन्होंने ये बातचीत की है। क्वाड समूह के बारे में मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, फिर भी यहाँ पर एक ब्रीफ आपको इन्फॉर्म कर देती हूँ कि 2007 में जापान के प्रधानमंत्री के द्वारा इसके फॉर्मेशन का प्रस्ताव रखा गया था। ओके, तो ये भी आप याद रखिएगा। हम देखते हैं यूएनजी में मेंबरशिप, फंक्शन, पावर, वोटिंग और इसकी कमिटीज क्या होती हैं। वन बाय वन करके हम सब कुछ देखेंगे। लंदन में 10 जनवरी 1946 को संयुक्त राष्ट्र की पहले अधिवेशन आयोजित किया गया था। ठीक है, UN General Assembly जो है इसका पहला अधिवेशन 10 जनवरी 1946 को लंदन में आयोजित किया गया, जिसमें कुल 51 देशों ने भाग लिया था, क्योंकि इसका फॉर्मेशन हुआ था। वर्तमान में इसके कुल सदस्य संख्या कितनी है? 193 है। और भारत इसका कैसा है? स्थापना के साथ ही सदस्य, इसलिए याद रखिएगा। मतदान कैसे होता है महासभा में? चार्टर्ड के अनुच्छेद 18 के अनुसार मतदान में प्रत्येक सदस्य देश का एक ही मत होता है। महासभा के महत्वपूर्ण निर्णय दो तिहाई बहुमत से ही पास होते। कोई भी डिसीजन लेना है, अगर यूएन किसी भी मुद्दे पर डिसीजन लेता है, कोई अभी समय कोई एग्रीमेंट या आपसी समझौता करता है, तो उसमें क्या चाहिए? दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता होगी और बहुमत के आधार पर ही महत्वपूर्ण निर्णय महासभा के द्वारा लिए जाएंगे। अन्य मुद्दों पर साधारण बहुमत के अनुसार निर्णय लिया जाता है। बजट उपायों के अतिरिक्त प्रस्ताव सदस्य देशों पर बाध्यकारी नहीं होते। मतलब देखिए भाई, यूएनओ को चलाने के लिए बजट की भी आवश्यकता होती है, क्योंकि विश्व का इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, सभी देशों के प्रतिनिधि आते हैं, उनके रहने खाने की जो व्यवस्थाएं होती हैं, जो पूरी के पूरा एक सिस्टम काम करता है, तो उसके लिए सभी देशों को अपना अपना अंशदान यूएनओ में देना होता है। तो बजट इन पर बाध्यकारी है, जो सदस्य इसमें बजट मतलब इसमें अंशदान देगा उसकी भागीदारी उतनी मजबूत होगी। ओके, और ये इसके अतिरिक्त जो प्रस्ताव होते हैं वो यूएनओ के बाध्यकारी नहीं होते हैं। ओके, बजट संबंधी बाध्यकारी होंगे। महासभा का पहला प्रस्ताव 24 जनवरी 1946 को पास हुआ था। कब हुआ था पहला प्रस्ताव? 24 जनवरी 1946 को। पहली बैठक 10 जनवरी 1946 लंदन में हुई थी। तो ये फैक्ट आप याद रखेंगे। महासभा के कार्य और अधिकार क्या होते हैं ये हम देख लेते हैं।
मानव अधिकार, शांति, सुरक्षा से संबंधित मुद्दों पर विचार करना। सुरक्षा परिषद विचार करती है तो महासभा को अधिकार नहीं है। देखिए, किसी भी विषय पर, किसी भी मुद्दे पर, किसी भी समस्या पर अगर सिक्योरिटी काउंसिलिंग, सिक्योरिटी काउंसिलिंग में कमेंट सेक्शन में बताइए कितनी कंट्रीज हैं, तो वो अगर सिक्योरिटी काउंसिलिंग विचार कर रही है तो फिर महासभा उस मुद्दे पर विचार नहीं करेगी। बजट सहित कुछ अन्य क्षेत्रों पर अंतिम फैसले का अधिकार किसको होता है? महासभा के पास होता है। महासभा ही यह निश्चित करती है कि किसी सदस्य देश को संस्था के लिए कितना बजट या धनराशि देनी है। ये निश्चित कौन करती है? महासभा के कौन सा देश कितना धन देगा। बजट का उपयोग जन सूचना, मानव अधिकार और अन्य दूसरे कार्यक्रम जो यूएनओ की सहायता से या इसकी जो समितियां ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं उसमें उपयोग किया जाता है। महासभा और सुरक्षा के मुद्दों को छोड़कर महासभा दो मुद्दों को छोड़ेगी, शांति और सुरक्षा को छोड़कर अन्य पर सिफारिश कर सकती है, क्योंकि शांति और सुरक्षा के मुद्दे कौन देखता है? ये देखती है सिक्योरिटी काउंसिल। ओके, अन्य मुद्दों पर ये अपनी सिफारिश कर सकती है, मानना ना मानना ये सदस्य देशों पर निर्भर करता है। सुरक्षा परिषद के सात अंतरराष्ट्रीय न्यायालयों के न्यायाधीशों का चुनाव करती है। क्या करती है सुरक्षा परिषद? ये सात नहीं है, सात होगा। सुरक्षा परिषद साथ ही अंतर्राष्ट्रीय जो न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं जिनका कार्यकाल नौ वर्ष होता है, उनका भी क्या करती है सुरक्षा परिषद? चयन करती है, महासभा नहीं करती है। याद रखिएगा। सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर संयुक्त राष्ट्र महासचिव की नियुक्ति की जाती है। वर्तमान में कौन है संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव? तो ये हैं एंटोनियो गुतरेस, ये पुर्तगाल के, और हो सकता है कि इनको इस पद के लिए दोबारा भी पाँच साल के लिए फिर से नियुक्त किया जा सकता है, देखने वाली बात होगी। अभी कौन है? एंटोनियो गुटरेस, किस देश से? पुर्तगाल से। पहले कौन थे? पहले थे त्रिगवेली। ओके, कौन थे? ट्रिगवेली, तो उन्हें भी आप याद रखेंगे। संयुक्त राष्ट्र के अन्य अंगों के साथ ही सुरक्षा परिषद द्वारा प्राप्त रिपोर्टों की विवेचना भी करती है कौन? महासभा। महासभा का अध्यक्ष प्रति वर्ष चुना जाता है। इस सभा इस समय महासभा के नए अध्यक्ष चुने गए हैं छिहत्तरवें सत्र के लिए, छिहत्तरवें सेशन के लिए। तो हम देखेंगे कौन है वो आगे। नेक्स्ट देख लेते हैं हम महासभा की समितियां। संयुक्त राष्ट्र महासभा है, ये छह समितियों के माध्यम से कार्य करती है। तो देखते हैं कौन-कौन सी समितियां क्या-क्या कार्य करती हैं। निशस्त्रीकरण और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा समिति, आर्थिक एवं वित्तीय समिति, सामाजिक आर्थिक सांस्कृतिक समिति, न्यास समिति, प्रशासनिक एवं बजट समिति और कानून समिति। इन छह समितियों की सहायता से महासभा कार्यों को संपन्न करती है। Fact about UNG and India.
1 जनवरी 1942 को संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र पर वॉशिंगटन में भारत ने हस्ताक्षर किए थे। ओके, 1 जनवरी 1942 को। 25 अप्रैल से 26 जून 1945 को संयुक्त राष्ट्र संगठन के सैन फ्रांसिस्को में जो अधिवेशन चल रहा था, जो सम्मेलन चल रहा था, उसमें संयुक्त राष्ट्र को अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में भी भारत द्वारा भाग लिया गया था। कब से कब तक चला था? 25 अप्रैल से 26 जून तक चला था। भारत संयुक्त राष्ट्र में 24 अक्टूबर 1945 को शामिल हुआ। मतलब भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का एक संस्थापक सदस्य देश है जो 51 देशों में शामिल है। संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य और सिद्धांतों को भारत समर्थन करता है और साथ ही इसके द्वारा चलाए जा रहे कार्यक्रमों में भी अपना योगदान देता है। अब भारत ने यूएनजी की बैठक में क्या कहा कि भाई संयुक्त राष्ट्र में अब सुधार की जरूरत है, इसमें सुधार किया जाए, इसकी कार्य प्रणाली को बदला जाए, इसे कई देश इसके जो निर्णय होते हैं, इसके जो प्रतिबंध होते हैं उन्हें लाइटली लेते हैं, तो उन पर भी कार्यवाही की जाए, इसमें भारत को स्थायी सदस्यता दी जाए। और अमेरिका ने भारत की स्थायी सदस्यता को माना है, मतलब अमेरिका ने बोला है कि भारत को संयुक्त राष्ट्र संघ की जो सुरक्षा परिषद है उसमें स्थायी सदस्यता मिलनी चाहिए। इसके साथ ही फ्रांस भी हमें पहले ही सपोर्ट कर चुका है, बाकी बचा है अब यूके और आपका कौन, चीन और रूस। रूस भी हमें पहले से सपोर्ट करता आ रहा है। तो यूएस, फ्रांस और रशिया ये तीनों हमारे सपोर्ट में हैं, लेकिन अभी यूके और चीन को हमें देखना है। और हम अच्छे से जानते हैं कि चीन कभी नहीं चाहेगा कि भारत को यूएनओ में स्थायी सदस्यता मिले। ओके, और अमेरिका और यूके भी समय समय पर बदलते रहते हैं, तो इनका कोई भरोसा नहीं है। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी पहले ऐसे राष्ट्र प्रमुख थे जो पहले भारतीय थे जिन्होंने हिंदी में, जो संयुक्त राष्ट्र संघ का 32वां सत्र चल रहा था 1977 में, हिंदी में संयुक्त राष्ट्र संघ को संबोधित किया था। और उसके बाद से प्रधानमंत्री मोदी सातवीं बार संयुक्त राष्ट्र संघ को संबोधित करेंगे हिंदी में और चौथी बार यूएन जनरल असेंबली को हिंदी में संबोधित कर चुके हैं। कब? 25 सितंबर 2021 को। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि कौन है? टी एस त्रिमूर्ति हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इनका नाम। और इन्होंने बताया है कि देखिए मैंने आपको बताया था कि जो भाषण देते हैं उसे पहले ही लिखित में भी देना पड़ता है। ओके, तो इन्होंने बताया कि भारत आतंकवाद, जलवायु परिवर्तन, टीकों तक न्याय संगत सभी की पहुंच सुनिश्चित करने, हिंद प्रशांत और संयुक्त हिंद प्रशांत क्षेत्र और संयुक्त राष्ट्र संघ में सुधार करने की वैश्विक मुद्दों को मजबूती से उठाएगा। इसके साथ ही संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत की सदस्यता की बात करेगा। ओके, वैक्सीन जो है वो सब तक पहुंचाने के लिए उनकी सुलभता या उत्पादकता को बढ़ाने की बात करेगा। संयुक्त राष्ट्र संघ से ये सिफारिश करेगा कि भाई आतंकवाद को जो देश प्रमोट कर रहे हैं या जो आतंकवादी क्षेत्रों में अपने आप को मजबूत करना चाहते हैं, मतलब यहाँ पर उन्होंने बोला कि पाकिस्तान और चाइना को सीधे टारगेट किया है मोदी जी ने और कहा है कि जो देश आतंकवाद को सपोर्ट करता है उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए और इनको घेरने की पूरी कोशिश की गई है और अगर ये सपोर्ट करते हैं तो फ्यूचर में इन पर भी कोई भी प्रतिबंध या कोई भी प्रस्ताव पारित करने की बात यहाँ पर कही गई थी। तो यहाँ पर टी एस त्रिमूर्ति ने ये बताया कि भारत अपने क्या-क्या मुद्दे रखेगा, तो इन्हें भी आप याद रखेंगे। President of the 76th session of UNGA, छिहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष कौन बने? अभी आपको बताया प्रत्येक सत्र का, प्रत्येक अधिवेशन का एक नया अध्यक्ष चुना जाता है, किसके लिए? महासभा के लिए। और यहाँ पर आप इससे कंफ्यूज ना हो कि यूएनओ के जो महासचिव वो अलग होते हैं और यूएनजी के जो प्रेसिडेंट होते हैं वो अलग होते हैं। क्लियर है? यूएनओ के महासचिव कौन है? एंटोनियो गुतेरेस हैं। और यूएनजी के कौन है? तो यहाँ देख लेते हैं, छिहत्तरवें सत्र के लिए सितंबर 2021 के लिए अध्यक्ष के रूप में मालदीव के विदेश मंत्री अब्दुल्ला शाहिद को चुना गया है। और इनका जो 48 लोगों ने वोटिंग करी है उसमें से 43 वोट इनके पक्ष में गए हैं और भारत ने इनकी जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। भारत इन्हें बनाना चाहता था और प्रधानमंत्री के मोदी के भाषण में सबसे पहले इन्हें ही धन्यवाद, इन्हें ही कॉन्ग्रेचुलेशन किया गया कि आप इस छिहत्तरवें सत्र के क्या बने हैं, अध्यक्ष बने हैं। मालदीव एक छोटा सा द्वीपीय देश है, तो इस तरीके से मोदी ने कहा कि इस तरीके के छोटे देश के जब विदेश मंत्री इतने बड़े मंच की अध्यक्षता करते हैं तो निश्चित ही इन देशों की उपयोगिता भी पूरे विश्व के सामने आती है। महासभा के अधिवेशन के लिए अध्यक्ष का चुनाव 3 महीने पहले ही कर लिया जाता है। ओके, मतलब इनके नाम पर वोटिंग पहले 3 महीने पहले ही हो चुकी है। 75वें सत्र के अध्यक्ष कौन थे? तो ये वोल्कान बोजकिर थे। और 76वें सत्र के कौन है? तो अब्दुल्ला शाहिद है, मालदीव के विदेश मंत्री। ये क्लियर हो चुका है। Importance of United Nation General Assembly international politics. देखिए इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के लिए यहाँ पर क्यों ज़रूरी है यूएनजीए के सभी देशों को अपने अपने मुद्दे यहाँ पर रखने की पूर्ण स्वतंत्रता होती है। पाकिस्तान अपना कश्मीर राग लापता रहता है, चाइना अपने मुद्दे रखता रहता है। यहाँ पर मैं आपको दो इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगी। ये तो ठीक है कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, यहाँ पर जिस किसी भी देश का राष्ट्र प्रमुख बोलता है तो उसे पूरा विश्व सुनता है। ओके, अब यहाँ पर ये जो ग्रुप है ये अब बहुत ज़्यादा चर्चा में था, दक्षिण कोरिया का ग्रुप है क्या, बीटीएस। ये एक म्यूजिक बैंड ग्रुप है बीटीएस, और इन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ में इन्हें दक्षिण कोरिया की सरकार की तरफ से डिप्लोमेटिक पास पर संयुक्त राष्ट्र संघ भेजा गया। और इन्होंने जो जुलाई में इनका सॉन्ग रिलीज हुआ था परमिशन टू डांस, उसको यहाँ परफॉर्म किया। मतलब देश, ये एक सॉफ्ट पावर है किसकी, दक्षिण कोरिया की। युवा जब कला के माध्यम से अपनी बात प्रस्तुत करते हैं तो ये किसी भी देश के लिए बहुत बड़ी सॉफ्ट पावर के रूप में काम करते हैं। अब कोई देश का युवा आतंकवादी है तो वो किसी देश के लिए तो अच्छा सिंबल नहीं हो सकता, डेवलपमेंट का सिंबल तो नहीं हो सकता ना। तो यहाँ पर आप समझिए कि ये जो दक्षिण कोरिया का ये ग्रुप है बीटीएस, इसने यहाँ पर अपना, आप जाकर इसे ऑनलाइन अवेलेबल है, यूनाइटेड नेशन का जो देख सकते हैं आप उनकी साइट पर जाकर वीडियो अवेलेबल है। तो यहाँ पर इन्होंने अपना परमिशन टू डांस जो सॉन्ग है उसे प्रस्तुत किया, संगीत के माध्यम से अपनी ताकत दुनिया को दिखाई है। और यहाँ पर एक और पॉइंट मैं आपको ये क्लियर कर देती हूँ कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का जब सेशन शुरू होता है तो उसको सबसे पहले कौन सा देश संबोधित करता है या कौन सा देश भाषण देता है, तो याद रखिएगा ब्राज़ील सबसे पहले यहाँ पर भाषण देता है। भाई ब्राज़ील ही क्यों देता है, ऐसा क्या खास है ब्राज़ील में? कोई खास बात नहीं है। लेकिन जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ था 1945 में और यूनाइटेड नेशन का गठन हुआ था तो कौन सा देश पहले भाषण देने आए? अब सभी देश जैसे स्कूल कॉलेजों में होता है या कोई फंक्शन होता है तो वहाँ पर बोलते हैं अरे आप आओ, अरे आप आओ, तो सभी में हेजिटेशन होता है। लेकिन जो सबसे पहले और खुद से आगे आ जाए उसकी बात अलग होती है। इसी तरीके से ब्राज़ील की भी यहाँ पर बात अलग है। जब सब पहला अधिवेशन हुआ तो ब्राज़ील ने बोला कि हम पहले आएंगे, ओके, हम पहले आएंगे। तो ब्राज़ील के कौन है राष्ट्रपति? जेयर बोल्सोनारो। तो जेयर बोल्सोनारो ने ही इसे पहले संबोधित किया और 1945 के बाद से ही ब्राज़ील हमेशा पहले ही आके यूएनजी में अपना भाषण या संबोधन देता है। तो हमेशा कौन देता है पहले? ब्राज़ील देता है। आई होप ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये था यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली पर आपके लिए इन्फॉर्मेशन से भरा एक बेहतरीन लेक्चर। आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में इसे शेयर ज़रूर कीजिए। बेल आइकन प्रेस कीजिए। बेल आइकन प्रेस करने के बाद आपको वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त होगा। और अगर आपको वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आता है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। सभी डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अपना ध्यान रखिए। Thanks for watching.